Hey guys, मैं हूँ Amita और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल FitLife by Amita पे कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, अपनी अपनी life, अपनी अपनी family के साथ enjoy कर रहे होंगे So guys, बहुत ही important video है ये, क्योंकि मुझे इतने सारे messages आते हैं वो सिरफ और सिरफ ये पूस्ते हैं और कहते हैं कि मेरी help कर दो So guys, help जहां तक की बात है, मैं आप लोगों को information दे सकती हूँ जैसे मैंने पहले भी काफी बार अपनी videos में बताया है कि मैं सच्ची और सभी information आप तक पहुचा सकती हूँ बट मेरी यहां अमेरिका में कोई company नहीं है, मैं authorized नहीं हूँ कि मैं आप लोगों को job दे पाऊँ पहले बहुत बार बोला है बट फिर भी मुझे ये सारे comments आते हैं Instagram पे भी आप सबके ये messages आते हैं और जैसा मैं कहती हूँ कि Instagram पे मैं सबके messages पढ़ती हूँ और सबके requests देखती हूँ पर क्योंकि ये possible नहीं है कि मैं हर एक बंदी को personally जाके reply करूँ तो मेरी कोशिश ये होती है कि जो भी topic पे ज्यादा से ज्यादा सवाल, comments आते हैं, messages आते हैं उन सारे topics पे मैं आप लोगों के लिए video बनाओं और information share करूँ ताकि आप लोग उस पे काम करें और आप लोगों की help हो जाए आप सब नाराज मत हुआ करिए जब मैं Instagram पे personally सब को reply नहीं कर पाती है और साथ में आप लोग कहते हो कि मैं आप लोगों को अपना number दे दू तो खुदी समझ ये कि मैं कितनों को अपना number दे सकती हूँ क्योंकि possible नहीं है हर एक लोग से बात करूँ क्योंकि मेरे यहां खुद के भी बहुत काम है और हर एक को call करके बात करना समझाना हर डिटेल बहुत मुश्किल है नहीं possible है पर फिर भी मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बोला था कि मैं कुछ selected लोगों से फोन पे बात करूँगी ये रही वो वीडियो अगर आप सब चाहते हो कि मैं आप से फोन पे personally बात करूँ और जो भी आपकी query है वो फोन पे आपको information दूँ उसकी तो ये वीडियो लोग 10 अलग अलग फोन से मेरे चानल को सब्सक्राइब करेंगे यानि कि अपने दोस्तों के फोन से relatives के फोन से पेरेंट के फोन से और 10 अलग अलग वीडियो देखेंगे और उसका screenshot मेरे Instagram पे शेयर करेंगे उनसे मैं personally बात करूँगी और उनकी query solve करने की कोशिश करूँग तो please आप लोग ये करने की कोशिश करें और जो भी जल्दी से जल्दी मुझे भेजेंगे screenshots मैं उनसे बात करूँगी तो ये वीडियो आप जाके एक पर देख लेना आपको सब समझ में आ जाएगा तो चलिए topic प्याते हैं कि America में आप लोगों को job कैसे मिल सकती है तो आप कहते हो मुझे job दे दो मैंने बोला मैं job देने के लिए authorizeri नहीं हूँ मैं job नहीं दे सकती आपको क्या करना है वो मैं बताओंगी आज किस वीडियो में step by step पहला step है guys Gmail का account बना लेना actually कोई भी email id बनाना वो पहला step है वो बना कि दूसरा step है आपको अपना एक resume CV तयार करना है जिसमें आपको अपने काम के बारे में बताना है आप क्या करते हो आपका experience क्या है आपने आज तक यहां कहां काम किया है वो सारी details और अगर उसके format की बात करूं CV के तो आप Google कर लेना आपके जो technology है या जिस भी field से आते हो उसके बहुत सारे sample CV आपको Google पे easily free में available है तो आपको किसी को पैसे दे के CV बनवाने की जरूरत नहीं है आप free में वहां से अपना skill set के हिसाब से एक CV resume बना लेना यह दो काम करनी के बाद आपको क्या करना है यह बताती हूं मैं अब so guys 5 websites जो की आपको यहां job लेने में help करेंगे वो मैं आज किस वीडियो में बताने वाली हूं तो पहला website है LinkedIn जी हां दोस्तों बहुत ही popular website है जहां पे काफी सारे recruiters काफी सारे सारे लोग actually अपनी profile बना के रखते हैं तो जहां कहीं पे भी आपको job में apply करना है चाहे वो कोई भी जौब हो चोटे से चोटे जौब से लेकि बड़े से बड़े जौब तक CEO लेवल तक आप LinkedIn के थ्रू एप्लाइक कर सकते हैं तो जैसे electrician plumber या housekeeper सारे जौब्स आपको LinkedIn पे अवेलेबल दिखेंगे और साथ में वहां company वेगर भी होगी जो कि आपको यह बताएगी details में जब आप जाओगे कि क्या वो sponsor करेंगे आपका वीजा क्योंकि America आने के लिए क्या चाहिए सबसे पहले वीजा चाहिए राइट बिना वीजा के आप नहीं आसकते अमेरिका कोई भी नहीं आसकता अमेरिका अगर आप घुमने आना चाहते हो तो वो तो कोई भी आसकता है B1 तो मैं आ गई हूँ अभी स्टेडियम आप देखो कितना खुबसूरत स्टेडियम है ये अभी तो पूरा का पूरा खाली है क्योंकि थोड़ी शाम हो गई है पर बड़ा हैपनिंग होता है दो पहर के टाइम ऐली इवनिंग में जब लोग खेलते रहते हैं तो आफी बड़ा को लिंक्डेन में अपने अपने प्रोफाइल के इसाब से जॉब सेर्च करनी है और उसपे अपलाई करना है और देखना है कि जो भी कंपनी ने वो जॉब निकाला है क्या वो वीज स्पॉंसर कर रही है कंपनी या नहीं और नोट करने वाली बात यह है गाइस कि अगर जोब दे दूँगा इसने पैसे दे दो तो यह गलती कभी मत करना कि अगर आपको कोई जॉब के लिए बुला रहा है यानि कि आप उसके लिए काम करने जा रहे हो तो आपसे पैसे क्यों लेगा इन फैक्ट वह आपको पैसे देगा राइट तो इसलिए जरूरी है कि पैसे न जॉब इंजिनेरिंग, डॉक्टर, लॉयर, टीचर, सारे जॉब्स आपको वहां देखने को मिलेंगे तीसरा जो वेबसाइट है वह है simplyhired.com, so simplyhired पे भी आपको काफी सारे jobs देखने को मिलते हैं अमेरिका में, और वहां पे आप जाएए, jobs में apply करिए, पर resume में बहुत अच्छा बना होना चीज़, आपका पहला resume ही देखते हैं, और अगर resume में आपका पसंद आता है, तो ही आगे का process होता है, तो resume में पे website है guys, dice, dice.com भी बहुत common है, सारे jobs आपको वहां अमेरिका के दिख जाएंगे, तो वहां पे भी आप जाए, account बनाए resume, upload करें, और जितनी भी jobs हैं, वहां कोशिश करें, कि आप apply करते रहें, क्योंकि कहा लग चल जाएगा, किस recruiter को आपका resume में पसंद आजाएगा, वो you never know, जरूरी है उसके लिए कि आप हर एक job में apply करें, जो भी आप से मिलता जुलता job है, आपकी field से आपका जो भी काम है, अपने experience के हिसाब से, और guys, government job, अगर अमेरिका में सरकारी नौकरी करनी है, उसके लिए जो website है, वो है usajobs.gov, जितने भी अमेरिका के government jobs हैं, वो आपको व वहां पर मिलेंगे, तो कोशिश करें कि वहां पर भी अपना resume upload करें, जितनी भी jobs आप से related हैं, उसमें apply करें, और recruiter के नजर में आएं, ताकि वो आपका resume select करें, और आपको call करें, और उसके बाद process शुरू हो जाए, So guys, यही 5 websites, जो मैंने आप लोगों को बताए, बहुत common, बहुत popular हैं, अगर आप अमेरिका में jobs apply करना चाहते हो, तो यह पीछे sunset देखो, क्या मस्त कमाल का sunset का नजारा है, तो guys, यह वीडियो में यहीं end करती हूँ, और मिलती हूँ आप सबको अगले वीडियो में, तब तक